हाई फ्रेंड आप सभी भीवर्ष को मेरे तरब से नमस्ते सस्टेकाल और आदाप सभी भीवर्ष को मेरे चैनल सुनिता उल वर्ल्ड में स्वागत है और जो नए नए भीवर्ष मेरे चैनल में जुरे हैं उन्हें मैं तहे दिल से स्वागत करती हूँ और आप सभी भी वर्ट से रिक्वेश्ट करती हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक और सस्क्राइब जरूर से जरूर कर दे फ्रेंड तो चलिए आप सभी को मैं एक ब्यूटिफूल टेबल मेट और ठाल पोस की डिजाइन सिखाऊंगी इस वीडियो में तो देखिए फ्रेंड मैं इसे किस तरह से बनाई हूँ यह आपको दिखा रही हूँ मैं थोड़ा सा मैंने इसे डेकुरेट करके भी दिखाया है कि आप इसे कैसे रख सकते हो टेबल के ऊपर इस तरह से मैंने देखिए यह जार को मैंने रखा है इस तरह से यह किती प्यारी से दिख रही है इस तरह से आप डाइन टेबल के बीच और बीच इसे इस तरह से सजा के भी रख सकते हो यह बहुत अच्छा दिख रहा है मेरे घर से बहुत अच्छा मेच कर रहा है क्योंकि मेरे पर्दे की कलर भी बुलू है और यह भी रॉयल बुलू है बहुत एक खुशूरत दिख रह आएए इस तरह से इसके उपर आप कपको भी लगा सकते हो या या तो ये आप इस जार को भी आपकी इस तरह से रह सकते हो बहुत पहुती खुबसुरत दिख रह ये देखिए फ्रेंद अब मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको बनानी है से और इसमें क्या-क्या लगेगा इसकी सब्सक्राइब है और इसमें एक क्रेश इंडसे में सीजर लिए और एक निडल सोस है और ये पतली इंडसे नमबर भारिव की में थेस लिए मैं इसे मेरे पास मोटी उन नहीं थी आ ये देखिए निडल्स का नंबर में दिखा रहे हूं आपको ये 7 नंबर का है और ये 4.5 mm का है ठीक है आपको दिखता होगा फ्रेंड और इस तरह से मैं इसे मोटा करके बनाऊंगी से क्योंकि मैं मैट बना रही हूं टेबल मैट ये क कप अगरे या प्लेट अगरे रखने के लिए है तो इस करण मैं इसे दो जॉइंड करके बनाऊंगी इस तरह से ठीक है और इसे रखती हूं मैं अब आपको दिखाती हूं कि कैसे बनाना है इस तरह से मैं दोनों को जो जॉइंड कर दूंगी ठीक है इस तरह से मैं एक साथ ले रहे हूं इस तरह से 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 के सबसे लास्ट वाले chain में मैं इसे slip stitch करते वे से joint करके ring बना लूँगी ठीक है ये देखिए मैं ring बना रहे हूं और इसके बाद आपको 3 chain लेना है 3 chain के बाद मैंने 1 एक और chain ले लिया है 4 chain और यहां पर मैं double crochet निकाल रहे हूं इस loop से आपको 18 double crochet निकाल ले है ठीक है और सारे double crochet के बीच में 1 chain का gap करना है ये जो मैंने 3 chain का पहले मैंने सबसे पहले मैंने 3 chain बनाया था उसे भी count कर लेना है आपको total मिला के आपका 18 double crochet होना चाहिए इस loops के अंदर से और one chain इस तरह से one chain बनाना है फिर आपको double crochet निकालना है फिर बीच में one chain का gap करना है फिर double crochet leap से निकालना है इस तरह से मैं 18 double crochet बना के आपको दिखाऊँगी ठीक है इसी loop से इस तरह से ये देखिए मेरे 18 double crochet बन के त्यार है और इसे मैं जॉइंड करूंगी, كैसे जॉइंड करूंगी, मैं वह भी आपको दिखाते हूँ, अब जॉइंड करने के लिए, यहाँ जो मैंने ए रींड श्रेटी बनाई थी, इसके सबसे लास्ट साली चैन में आपको इस तरह से जॉइंड कर देना है, यह देखिए मैंने डबल कुरू से निकालनी है और एक चेन के अंदर से यह देखिए चेन दिख रहा है आपको इस चेन के अंदर से आपको एक डबल कुरू से निकालनी है फिर आपको इस दोनों के बीच में जो लूप है यहां से एक डबल कुरू से निकालनी है और फिर आपको चेन के अंदर स इस तरह से यहां पर आपका इस रो में टू टू डबल कुर से आपकी त्यार हो जाती है ठीक है और यह जिसे मैंने फर्स्ट रो में मैंने बनाया था एट्टिन डबल कुर से और आपका ठाड़ रो में हो जा रहा है सोरी सेकेंड रो में मैंने बनाया था एट्टिन डबल कु इस तरह से ये double होते जा रही है ये round मैं ऐसे complete करके दिखाऊंगी ये देखिए मेरा complete हो चुका है अब मैं आपको दिखाऊती हूँ मैं देखिए मैं आपको और दिखा देती हूँ और ये दोनों के बीच के loop से मैं निकाल रही हूँ फिर फिर इसे joint कर देना इस तरह से इस तरह से मैं करते जाऊंगी ये देखिए चेन के बीचों बीच इस तरह से आपको निकालनी है फौर्थ रो में आपको फिर वन चेन को skip कर देना है वन चेन को skip करना है आपको टू चेन यहाँ पे लेना है और ये वन चेन को skip करके दूसरे वाले चेन में मैं यहाँ पे डबल कुरूसे करूंगी इस तरह से फिर इसके बगल से भी मैं चेन के अंदर से निकालूंगी और इसके बाद फिर 2 double crochet करना है इस जगह पे 1, 2, sorry double chain लेना है friend, three mistake हो जाती है फिर मैं यहाँ से double crochet कर रहे हूँ एक chain से एक, एक chain से एक double crochet निकाल रहे हूँ फिर यहाँ पे 2 chain मैंने लिया फिर एक को skip करके दुसरे वाले में मैं यहां से डबल कुरू से निकाल रही हूँ फिर उसके बगल से भी मैं निकाल रही हूँ इस तरह से यह रो पुरा कम्प्लिट करके मैं आपको दिखाते हूँ अभी यह कम्प्लिट हो चुका है अभी मैं इसे जॉइंट कर दूँग इस तरह से इस तरह से ये जॉइंट हो जाएगी ये देखिए बहुत अच्छी देखिए फिर आपको 3 चेन बनाना है 5 रो के लिए 5 रो में क्या करना है आपको चेन के बीचो बीच जैसे मैंने डबल कुरूसे निकाला था उसी के सिधाई से ही आपको डबल कुरूसे निकालते जानी है अब बीच में जो लूप है ये देखिए जो 2 चेन का मैंने गैप किया था उसे लूप के अंदर से 3 टैम आपको डबल कुरूसे निकालना है इस तरह से 3 double crochet मैंने निकाला है यहां से फिर आपको क्या करना है यह जो सिधाई में double crochet बनी हुई है उसके उपर मैं chain बनाऊगा है उसके अंदर से मैं एक-एक double crochet बनाऊँगी ठीक है यह मेरी camera थोड़ी हिल जा रही है यह देखिए इस तरह से मैं double crochet निकाल रही हूँ फिर मैं देखिए यहां से भी निकाल रही हूँ ऐसे निकालते वे जाना है फिर मैं इस लूप से फिर 3 double crochet निकालूँगी 3 time 1, 2 and 3 फिर देखिए अब मैं क्या कर रही हूँ फिर से मैं इसके सिधाई से मैं वन डबल कुरसे निकालूंगी फिर इसके सिधाय से मैं वन डबल कुरसे निकालूंगी चेन के अंदर से आपको निकालनी है और सेम यही प्रोसेस यह पुरा राउंड यह कम्प्रेट होगा अब 6 को में क्या करना है यह देखे मैं यहां तक आ गए हूँ आपको थोरा दिखा देती हूँ अब हमें क्या करना है मैं यहां से फिर से निकालूंगी चेन के अंदर से ही निकाली हुआ है अब मैं यहां से फिर से निकालूंगे डबल कुरू से इस तरह से करने के बाद इसे जॉइंट कर देना है इस तरह से जॉइंट हो गया यह देखिए बहुत अच्छी बन रही है अब 6 रोम में मैं क्या करूंगे फिर से वही 3 चेन आपको बनाना है यह 3 चेन बनाने के बाद आपको यह इसी के बगल में एक चेन दिख रही है यहां से मैं एक और डबल कुरू से निकालूंगे यह लूप आप चेन की जो लूप है उसी से निकालना है फिर आपको यहाँ पर two chain का gap करना है और एक chain को skip करते हुए दूसरे chain में आपको डालनी है इस तरह से जैसे मैंने four वाले में करोग किया था आपको वैसे ही करना है फिर देखिए मैं सामने से दिखाते हुँ मैंने एक को skip किया और दूसरे में मैं इसे डाल रहे हुँ यह जैसे ही करते हैं पूरा complete होगा यह दो अगर फ्रेंड आपको आपकी अगर कोटोडी जैसी बन रही है तो इसके लिए भी आप किसी की बिनावर्ट ढीली होती है किसी की बिनावर्ट बहुत सक्त भी होती है तो इसके लिए आप यहाँ पर three chain भी ले सकते हो जैसे मैंने यह जुट दिखाया तो इसलिए मैं आपको बता दे रहे हूं इस तरह से आपको करना है कि यहाँ देखिए मेरी एक यहाँ पर छुटी हुई थी अब इसे मैं जॉइंट कर देती हूं इस तरह से जॉइंट हो गया यह देखिए बहुत अच्छी बन रही है अब इसके बाद मै इसे बनाना है और डबल कुरूशे की सिधाय में डबल कुरूशे बनाना है चेन के अंदर से इस तरह से अब मैं क्या करना है इस लूप से मैं तू डबल कुरूशे निकालूँगी जैसे मैंने उसमें निकाला था से मैं ऐसी निकालना है इसमें भी इस तरह से ठीक है फिर आपको का है कि अगल के नदर से में double option निकल हुआ पिर लूप के अंदर से में three double कुछी निकाल रहे हूं जैसे उसमें मैंने किया था सेमी इसमें भी वही प्रोसेस चलेगा इस तरह से मैं कम्प्रीट करके दिखाते हैं आपको ठीक है इसके बाद आपको एट रो में मैं बताऊंगी आपको कैसे करना है कि इससे टाइब कर दिखाते हैं है इस तरह से कम्प्रीट होगा यह देखे मैंने यहां तक कम्प्रीट कर दिया है अभी से जॉइंट करूंगी मैं इस लूप के अंदर से मैं दिखा दिका दीती हूं एक बार आपको पीछे निकाल कर देखे मैं तरह भीर डबलबीड है इस अब इसे जोएंट कर दीजिए इसे लिपी स्क्रिस्ट करते हैं ठीक है यह देखिए आपका इतना रोव कंप्रिट हो गया है अब नाइन डोव में मैं क्या करूंगी त्री चेन पहले बनानी है आपको यहां पर मैं क्या करूंगी देखिए यहां पर मैं थ्री चेन बना रही हूं क्योंकि यह कुटोरी जैसे मेरी बन रही थी तो मैंने देखा कि इसे इसके लिए मैं यहां पर थ्री चेन ले रही हूं और यह one स्किप करते वे मैं देखिए यहां पर mini by कुरू से एक एक चेन से मैंने वन वन डबल कुरू से निकाला फिर त्री चेन बनाया फिर वन को स्किप किया इस तरह से फिर मैं यहां पर डबल कुरू से बना रही हूं फिर त्री चेन में बना रही हूं अब फिर मैंने वन को स्किप किया और दूसरी में मैंने डाला है इस तरह से ये रो सारा कंप्लीट होगा नाइन को मैं ऐसी तरह से कंप्लीट करूँगी इस तरह से देखिए मैं इसको जॉइन कर देते हूं ये रो भी कंप्लीट हो चुका है इसके बाद मैं थ्री चेन बनाऊंगी और इसके बाद मैं इसी चेन के अंदर से एक डबल कुरूशे निकालूँगी वन डबल कुरूशे इस इधाय से चलते जाएगी ठीक है अब मैं क्या करूँगी इस लूप के अंदर से थ्री डबल कुरूशे निकालूँगी ये देखिए इस तरह से फिर एक chain से वन डबल कृष से और वन डबल कृष से इस तरह से मैं डो double कृष से इदर से निकालूगए फिर loop के अंदर से 3 double कृष से निकालूगए इस लोम मैं मैंने friend इस तरह से अकम्प्रीट करके देखा तो ये थोड़ी mistake बन दे थी इस तरह से अब इसकाश huge. आपको फैस कर रही हूं मैं आपको शेयर कर रही हूं कि आपको लगी कि मैं गल्त ना बता हूँ ठीक है तो इस तरह से मैं आपको बताते भी जा रहे हूं और इसके बाद नहीं हां तक आपको दिखाऊओ इसी तरह से लिए बनी है लेकी जब मैं बना रही थी फिर मेंने इसे निकाला सारा को उसके बात कुलने के बात मैं बियात कर घुढ लिएी त्युक्तभी मैं निताला, कुअ पैसा से लुक्त से लेखा वृत सी मैं युद लिखा लेखोस्फरी त्युक्तम आपका चनत है कि तरह मनक्तलुब होगा कि कभी-कभी बुनाई ही, कुमने बुनाई ह άλλा जर जाई पासु करदें दिल से को दिल के अपने ही एक और नहीं पे दिल के नाीं में। क्ला में दी मेरी डाका नहीं करें। मैं इस तरह से, और chain के अंदर, chain के अंदर या loop के अंदर आप जो बोलो, यह chain देखिए उखर में chain जैसे दिखती है, यहां से मैं स्क्रीष्टिच बनाओंगी, इस तरह से, यह तरह से आप बोल सकते होंगी, इस तरह से स्क्रीष्टिच देते हुए, मैं इस रोगो पुरा प अब देखिए, मैं बहुत पूसिस कर रहे हूं कि आप सभी को बहुत अच्छा से समझा से, पिर नाओट से भी थोड़ी मिस्टिक हो जाती है, बहुत जोगों की है, तो आप लोगों से आज़ा माद सोचेगा, कि मैं आपको गलत बता रहे हूंगी, अगर आपके थोड़ी सक्त भी नाओध है, तो आप पॉइंट फोड़ी पर हासकते हो चैन की, इस तरह से, तो बहुत अच्छी बनती है यह, अब देखिए, मैंने यहां तक कंप्लिट करके, आपको दिखा रही हूं मैं, यहां तक मैंने कंप्लिट कर लिया था, अब इसके बाद मैं आपको मैं पुरा कंप्लिट करूँगी, और जॉइंट करके बताती हूं आपको, बहुत लोग जॉइंट भी ने कर सकते हैं, तो इसलिए मैं दिखा देती हूं कि कैसे जॉइंट करना है, ऐसे गर किसे जॉइंट कर दिजीए, और कट लगा दिजीए, इस तरह से, यह देखिए, कम्प्रिट हो गया है ये मेरा कि इस तरह से मैं चेन के अंदर से इसे निकालते हुए इसे चुपा देती हूं तो इसे क्या होती है कभी भी ये खुलती नहीं है आप कितने भी वॉस कर लो ये देखिए बहुत खुश्रा सा दिखने लगा अब मैं वाइट उन का मैंने वाइट उन आपको नहीं दिखाया था ठीक है तो इसके लिए मैं सोरी कर मांगती हूं और ये देखिए मैंने फोर प्लाय की वाइट हूं लिया है पचास ग्राम की है ये लेकिन आपको ये मुश्किल से ये बहुत कम ही लगती है जादी नहीं लगती है इस तरह से इसमें मैं इरिंग बनाते जाओंगी चुननत ये क्या मैं बोलू इस चोटी टैप की मैं बनाओंगी ठीक है निकालते वे फेले मैं ने देखिए किस तरह से मैं फ़साया और इसके बाद मैं यहां से निकाली हैं उपर की लूप से मैं नीचे फ़साते वे उनको ला रहे हूं और इसे पंदे से निकाल रहे हूं यह देखिए और यह चोटी की जैसे बनते जा रही है इस तरह से इसी तरह से मैं फुरे कंप्रिट करके दिखाऊंगी यह देखे यहाँ पे एक लूप दिख रहा है उसके बगल में वहां से मैं निकाली फसाते वे फिर इसके अंदर में डाली फिर मैं पीछे से निकाल के आगे में कर रही हूँ फिर आगे से पीछे की और ऐसे करते वे आपको फंदे में फसाते वे इस रिंग के उपर वाली जो रिंग है इसके अंदर से निकालते वे जाना है इस तरह से यह चोटी बनते जाएगी, यह देखिए, बहुत फुपसर दिख रहा है यह, इस तरह से मैं complete करके दिखाती हूँ आपको, यह सारा complete हो गया है, अब मैं यहाँ joint करके बताऊंगे आपको, आपको, यह सारा करके बताऊंगे आपको, यह सारा करके बताऊंगे आपको, यह देखिए, इस तरह से मैं गाठे लगा दूँगी, यहाँ पर, और इसे आप कटल कर दीजिए, यह हो गया complete, इसके बाद आपको क्या करना है, एक अलग से उन लेनी है, इस तरह से, इसे मैं गाठे लगा के या नोट लगा के आपको, फाइब डबल, सोरी, फाइब चेन बनाना है, ठीक है, इस तरह से देखिए, मैंने फाइब चेन बनाया, फाइब चेन के बाद थ्री चेन को स्कीप करके, फोर चेन में आपको डबल कुरूज से टू टाइम निकालना है, इस तरह से, यह थ्री हो जाती है, चेन को मिला के, फिर यहाँ पे थ्री चेन में बनाऊंगी, थ्री चेन बनाने के बाद इसके बगल में जो चेन है, इस लाश्ट वाले चेन से मैं थ्री डबल कुरूज से निकालना है, वन, टू, एंड ट्री, थ्री मैंने निकाल लिया, इस तरह से यह फ्लावर जैसे बन गई है, देखिए, अब इसके बाद क्या करना है, आपको वन चेन लेना है, इस तरह से, इस तरह से मैं ले लूँगी चेन, अब यहाँ पर देखिए, चेन दिखरी है आपको, हमें, अब मैं यहाँ से, वन डबल कुरूज से निकालना है, वन चेन से, फिर वन चेन से, वन डबल कुरूज से, इस तरह से थ्री चेन से मैं, वन वन डबल डबल कुरूशे निकालूँगे, फिर वन चेन इस तरह से लेना है आपको, फिर बेक सैड आते हुए, ये जो मैंने फ्लावर बनाया था, इसके बीचो बीच लूप में मैं यहां से थ्री डबल कुरूशे बनाऊंगी, इस तरह से देखिए, फिर आपको थ्री चेन बनाना है बीच में गैप के लिए फिर डबल कुरू से उसी लूप से मैं निकालूँगी इस तरह से यह सिक्स डबल कुरू से यहां से निकलेगी यह देखें यह फ्लाउर त्यार होगे अब इसके बाद क्या करना है आपको यहां पर फाइब चेंड लेना है फाइब चेंड लेने के बाद अब मैं इसे फ्रेंड में लाके इसे लूप के बीचों बीच में यहां पर ज्वाइन करूंगी फंदे लेके ठीक है इसके बाद मैं यहां से डबल कुरू से फिर से त्री टाइम निकालूंगी फिर थ्री चेंड आपको बनाना है फिर मैं यहां से त्री डबल कुरू से निकालूंगी इस तरह से यह देखे मैंने बना लिया फिर वन चेंड मैंने लिया वन चेंड लेने के बाद यहां पर टू चेंड को आपको स्किप कर देना है one two ओर तीसरे में आपको double crochet बनाना है फिर उसके बगल से double crochet एक निकालना है इस तरह से आपको three chain से three double crochet one one time निकालना है निकालने के बाद फिर आपको one chain लेना है फिर back side आके आपको फिर से यहां पर flower त्यार करना है जैसे मैंने बताया था 3 double crochet बनाने के बाद बीच में 3 chain का gap करना है फिर आपको उसी loop से 3 chain बनाना 3 double crochet फिर से यहां से निकालनी है total मिला कि यह 6 double crochet से इस loop से निकलेगी और फिर आपको यहां पे क्या 5 chain बनाना है यह देखिए 5 chain बनाने के बाद फिर आपको इसी loop के अंदर से same जो मैंने बताया same आपको वैसे ही करते वे आपको जानी है इस तरह से यह देखिए ऐसे यह त्यार होते जाएगी एक मैं फिर से दिखा देती हूँ आपको करके यह देखिए मैंने 3 chain लिया 3 chain फिर देखिए यहां से 1, 2, 3 double crochet total 6 double crochet मैंने निकाला है फिर 1 chain लूँगी मैं और इसके बाद मैं देखिए यहां पर 2 chain स्किप करूँगी 1, 2, तिसरे मैं मैं double crochet से बनाऊँगी ठीक है? इस तरह से यह होते जाएगी अगर आप अच्छे से watch करोगे friend तो अच्छा तरीके से आप समझ सकोगे अगर ऐसे picture को भगा भगा के देखोगे तो नहीं समझ पाओगे तो सिखनी है तो आपको ऐसे देखना ही पढ़ेगा क्यूंकि कहीं घर मैं बरहा रही हूँ कहीं मैं क्या कर रही हूँ तो आपको देख देख के ही सिखना होगा आप पूरे वीडियो नहीं देखोगे तो समझ भी नहीं पाओगे इस तरह से ये complete करती हूँ मैं इस तरह से ये complete होगा अब इसे मैं complete करके दिखाती हूँ पूरा ये देखिए मैंने इस तरह से पूरा complete कर लिया है अब इसे कैसे joint करना है last में ये दिखाऊंगी मैं आपको आपको दिखाइए तरह से आपको पीर दिखाए कोसिस कर रहे हूं कि आपको दखाए क्या अब इस तरह से आपको फिर से 3 डबल कुरू से निकालना है इस लूप से और 3 चेन बनाना है फिर 3 चेन बनाने के बाद फिर 3 डबल कुरू से निकालना है तो यहाँ देखिए मैंने 1 चेन बनाया फिर बगल से मैं इसे जोइंट कर रहे हूँ और फिर इसे जोइंट करने के ब इसे जोइंट करके इस तरह से जोइंट हो गई आपकी देखिए इस तरह से मैंने जोइंट कर दिया जोइंट करने के बाद 1,2,3,4,5 5 यहां पर मैं जोइंट कर दियूंगे इसे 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 तरह से जोइंट करना है इस तरह से यह कंप्लिट हो जाएगा यह देखिए यह इस तरह से दिखेगा जोइंट करने के बाद अब इतना कुछ रस से दिख रहा है लाइट दीन अब यह राथ हो गई है इसका रहा है यह देखिए जादी डार्क दिख रही है नहीं तो यह बहुत खुबसर सा दिखता है अब इसके बाद मैं जोइंट करना जोइंट कर चुकी थी अब इसके बाद क्या करना है आपको देखिए यहां से आपको 3 chain लेना है 1,2,3 ठीक है जोइन करने के बाद अब यहाँ जो फ्लावर की दिख रही है आपको पंकुरी यहाँ पर आपको इसे जोइन करना है डबल कुर्से करते वे और यहाँ से आप 3 chain फिर बनाना है आपको 1,2,3 अब इस दोनों के बीच में जो लूप बनी हुई है वहाँ से मैं 2 टाइम डबल कुर्से निकालूंगे इस तरह से 1,2,3 तोटल 3 हो जाता है chain मिला के अब मैं यहाँ पर जॉइन करूंगी यह देखिए मैंने बीच में 1 chain भी बनाया था ठीक है और इसके बाद यह जो 5 मैंने chain बनाया था उसके बीचो बीच इधा से 2 skip करना है इधा से 2 अब बीच में आपको जो बचा हुआ लूप है वहाँ से आपको डबल कुर्से 3 टाइम निकालना है फिर आपको 3 chain बनाना है इस लोड़ी 4 chain मैंने बनाया है 4 chain बनाने के बाद फिर मैं यहाँ से डबल कुर्से निकालूंगी 1, 2, 3 and 3 इस तरह से यह बहुत खुबसरत सा फ्लावर दिखता है उपर में भी फिर आपको 1 chain लेना है 1 chain लेने के बाद फिर बीचो बीच आपको बीचो वाली लूप में 3 डबल कुर्से फिर निकालनी है यहाँ से और 4 chain बनाना है 1, 2, 3, 4 4 chain बनाने के बाद फिर इसी लूप के अंदर से मैं 3 टाइम डबल कुर्से फिर से निकालूंगी बीच में आपको 4 chain का गैप करना है जैसे उसमें आपको 3 chain का गैप करना पर रहा था यहाँ 4 chain का गैप करना है इस तरह से यह पुरा रो कम्प्रिट होगा यह देखिए आप देखते जाए यह कैसे बेकर रही है इस तरह से देखिए कम्प्रिट करके दिखाते हैं मैं आपको यह देखिए मैंने यहाँ तक कम्प्रिट कर लिया है और दो मैंने छोड़ दिया है आपको दिखाने के लिए अब मैं यहाँ पर आपको दिखाती हूँ कैसे मैं कर रही हूँ कि मैं यहाँ पर 1 chain लोगी और यहाँ कि यह देखिए यहाँ पर दिख रही है आपको 1, 2, skip करके मैं तीसरे वाले में लूप में डालूँगी इस तरह से फसाओंगी मैं अब मैं यहाँ से 1, 2, 3 डबल पूसे निकालूँगी और 4 chain बनाओंगी मैं 4 chain बनाने के बाद फिर इसी लूप के अंदर से 3 डबल कूसे निकालना है इस तरह से यह देखिए यह मैंने complete कर लिया फिर 1 chain मैंने लिया 1 chain लेने के बाद आपको इस यह जो मैंने तियार किया था उसी लूप के अंदर से मैं नीचे से मैं यहाँ पे 3 डबल कूसे बनाओंगी 2 & 3 यह 3 बनाने के बाद फिर आपको 4 chain बनाना है और इसे यहाँ पे च्वेंट कर देना है इस तरह से यह complete हो गया अब मैं कट लगा देती है यहाँ पे अधिया यह यह देखें और यह कितना खुपसुरत सा दिखने लगा है यह ए रोयल बलू है बहुत ही खुपसुरत सा दिख रहा है यह बलू यह मेरी बनाते-बनाते रात हो गई है इसका यह थोड़ी डार्प को दिख ली एन यह तो बहुत खुभाश्ड कर रहें अब वाइट तो इसमें बहुत ही खुभाश्यद सादी रहा है यह वाइट इसमें अब मैं इसके बीचो बीच किस तरह से मैं वाइट से करूँगी वो मैं दिखाते हूँ आपको इस तरह से मैंने देखिए नोट लगा लिए पहले ही अब मैं यहाँ इस लूट से निकाल के इसे पीछे से आगे क्योड लाऊंगी फसाते वे यह देखिए अब मैं यहाँ से इसको आपको पीछे की ओर कर ले नहीं है धागे को और यहाँ से मैं फसाते वे इस लूट के अंदर से निकालूंगी इस तरह से ठीक है फिर मैं फसाते वे इस लूट से निकालूंगी इसी फंदे से आपको निकालते वे जाना है पीछे की और से आपको धागे को आगे की और लाते हुए इस फंदे के और डालनी है इस तरह से देखे ऐसे मैं निकालते हुए इसे कंप्रिट करती हूँ और यह बहुत खुप्षरा सा चेन सा बनते जाता है तक यह की कि बूटी बन रही है इसे बीच और यह िकाल son अब चेन के बीच मैं बीच में णिकालते हो यह तक इसे श्मी यह उच्छी लेखती है देखने में फद्दे को थोड़े लूज रखने से और भी अच्छा होता है यह देखिए इस तरह से मैं बनाऊंगी इस तरह से यह कंप्रिट होगा यह देखिए मैंने पुरा कंप्रिट कर लिया है कंप्रिट करने के बाद मैं आपको थोड़ा सा और दिखा देती हूँ कि कैसे मैं फसा फसा कैसे बना रही थी इस तरह से मैं निकालूंगी पीछे से आगी की ओर धागे को आगे से पीछे की ओर ठीक है यह देखिए मैंने लूप में इसे निडल्स को डाला और पीछे से फसाते वे आगी की मैं ला रही है धागे को इस तरह से यह कंप्लिट हो जाएगा तो फ्रेंड आपको मेरी वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक जरूर कर दीजेगा एक लाइक आपके लिए कुछ नहीं जाएगा आपको मेरे लिए बहुत ही अच्छी मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि आप लाइक कर दोगे तो करने से भी कुछ ही नहीं जाता है अगर अच्छी लगए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दें कि मैं और भी अच्छे वीडियो आपको अप्लोड करके दिख्या हूं तो फ्रेंड देखे यह पूरी तियार हो गई है तो इस तरह से मैं से समाप्स करती हूं तो नमस्ते अच्छी लगे तो लाइक प्लीज देखें